हेलो एवरीवन, हेलो दोस्तों और साथियों, forest officers, most welcome in Utkarsh classes. Utkarsh classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत है। आज के इस लेक्चर के अंदर जो हम बात करें एसीएफ के ऑप्शनल सब्जेक्ट की, जिसमें से एक ऑप्शनल सब्जेक्ट हम बात करेंगे जूलॉजी की। जूलॉजी की अगर हम बात कर रहे हैं तो जूलॉजी के अंदर 10 यूनिट है और समय नजदीक आता आ रहा है, धड़कनें बढ़ती जा रही है। अब बच्चों डरना नहीं है, साथियों डरना नहीं है, क्योंकि जब उत्कर्ष का हो साथ तो डरने की क्या बात। तो जूलॉजी के सेक्शन के आज पहले दिन हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट की, जिसका नाम है एनिमल डाइवर्सिटी, यानी टैक्सोनॉमी की बात करने वाला हूं मैं आज। और जो पहली इकाई की बात कर रहे हैं एनिमल डाइवर्सिटी में नॉन कॉर्डेटा। एक बहुत महत्वपूर्ण चीज मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर एसीएफ के प्रीवियस पेपर की बात करूं मैं, जो पहले 2011 के अंदर हुआ था, उसमें 200 क्वेश्चन थे जूलॉजी के, 200 क्वेश्चन। उन 200 क्वेश्चन में से 51 क्वेश्चन, 51 सवाल टैक्सोनॉमी एनिमल डाइवर्सिटी से थे, नॉन कॉर्डेटा और कॉर्डेटा की बात। इसका मतलब पूरे पेपर में, जूलॉजी के पेपर में सबसे ज्यादा वेटेज किसका है? 25% वेटेज टैक्सोनॉमी का है, डाइवर्सिटी का है। और आज हम बात करने वाले इसके अंदर नॉन कॉर्डेटा की। और इस नॉन कॉर्डेटा के अंदर हम क्या बात करेंगे भाई? इस नॉन कॉर्डेटा के अंदर हम बात करने वाले हैं, यहां जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी, नॉन कॉर्डेटा में कौन-कौन से सम्मिलित होते हैं और दूसरे संघ के साथ-साथ इनके क्या-क्या एग्जाम्पल होंगे, इनमें क्या-क्या विशेषताएं होती है। क्लियर है? तो स्टार्ट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सवालों के साथ नॉन कॉर्डेटा का सफर, जूलॉजी एसीएफ की क्लास की जर्नी। चलिए प्रश्नों के साथ हम शुरू करेंगे और उनसे जो कॉन्सेप्ट बनते हैं जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, और मुझे उम्मीद है कि यहां से क्वेश्चन 100% निकलेंगे ही। चलिए, जो पहला सवाल हम बात कर रहे हैं, the lowest category in taxonomic hierarchy. भाई साथियों, यहां जो पहला सवाल है लोवेस्ट कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं। सभी आ गए हैं आप लोग? The lowest category in taxonomic hierarchy. भाई लोवेस्ट कैटेगरी का मतलब है सबसे निचला स्तर की बात कर रहे हैं। टैक्सोनॉमिक के अंदर सबसे निचले स्तर की बात करें, उससे पहले मैं एक चीज आपको बताना चाहता हूं जो बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, हर साल रहता है। अगर मैं आपसे कहूं कि चीज स्पीसीज यानी जाति, सबसे छोटी जो इकाई होती है वर्गीकरण में, टैक्सोनॉमी में साथियों, वो होती है स्पीसीज। क्या होती है भाई? स्पीसीज। यहां बात करते हैं बहुत सारी जातियां मिलकर जो बनाएगी जीनस यानी वंश। वंश से मिलकर क्या बना होता है भाई? जीनस आगे चलकर बनाएगा फैमिली यानी कुल, और कुल जो आगे चलकर जो बात करेंगे वो बनाता है ऑर्डर, गण। हिंदी में भी लिख लेता हूं मैं, ये गण कहलाता है, ये कुल कहलाएगा, ये जीनस की बात कर रहे हैं, ये वंश है और ये जाति है। ठीक, ऑर्डर की बात करते हैं। ऑर्डर आगे चलकर भाई क्या बनाने का, आगे चलकर ये बनेगा क्लास के अंदर, यानी बहुत सारे गण मिलकर क्या बनाते हैं, क्लास यानी वर्ग। और वर्ग की बात करते हैं, आगे चलकर क्या चीज आएगी इसके अंदर, phylum, P H Y L U M यानी संघ। क्या बात करेंगे, संघ। और यही शब्द पादप के अंदर डिवीजन प्रभाग कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रभाग कहलाता है। और इस फाइलम की बात करते हैं, इसके ऊपर जो सबसे बड़ा चीज है भाई वो है किंगडम। क्या है? किंगडम आएगा। क्या आएगा? किंगडम। तो आपके सामने जो एक दे रखा है क्रम, सबसे छोटी इकाई स्पीसीज, फिर जीनस वंश, फिर कुल, फिर गण, फिर वर्ग, फिर संघ और फिर किंगडम यानी जगत आता है। क्या आएगा? जगत आएगा। अब यहां पर इसको एक याद रखने की चीज बताता हूं आपको। King play chess on fine green sheet, king play chess on fine green sheet. एक राजा जो होता है एक हरी शीट पर क्या खेलता है? चेस खेल रहा है। क्योंकि ये सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है, पिछले बार जब एसीएफ का पेपर हुआ था तो दो सवाल इस पर थे और उम्मीद फिर इस पर जुड़ी है। और हमारा सवाल है सबसे छोटी इकाई क्या है, तो कौन आंसर देगा भाई, जवाब दीजिए। स्पीसीज यानी जाति, जीनस, वंश, फैमिली, कुल के ऑर्डर, गण। तो यहां हम बात करते हैं इसके अंदर सबसे छोटी चीज क्या है?
स्पीसीज। जाति जो होती है वो सबसे छोटी इकाई होती है, सबसे छोटी यूनिट होती है टैक्सोनॉमी के अंदर। क्लियर है भाई? ये सवाल समझ में आया आप लोगों को? अब इससे संबंधित दूसरा सवाल जो मैं बात करना चाहता हूं, जो बन सकता है exam में, टैक्सोनॉमी की ये एक जो पदानुक्रम है, यहां एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट है जो पिछली बार भी सवाल पूछा गया था और उम्मीद मुझे फिर है कि यहां जाति की बात करते हैं, स्पीसीज की बात करते हैं, यहां जो गुण होते हैं, समानताएं होती है, वो ज्यादा देखने को मिलती है। जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाएंगे, यानी उच्च स्तर की तरफ जाएंगे, जगत की तरफ जाएंगे, किंगडम की तरफ जाएंगे, ये समानताएं कम होती जाती है। एक सवाल मैं आपसे कहता हूं कि अगर मैं चार ऑप्शन देता हूं आपको, यानी यही मैं आपको चार ऑप्शन दे रहा हूं, स्पीसीज, जीनस, फैमिली और ऑर्डर, यानी गण, कुल, वंश और जाति। तो यहां आप बताइए सबसे कम समानताएं किस में देखने को मिलेगी? सबसे कम उसमें मिलेगी जो ऊपर की तरफ होगा। इसमें सबसे ऊपर की तरफ कौन है? गण, ऑर्डर है। यानी अगर ये चारों ऑप्शन दे रखे हैं और पूछे सबसे कम समानताएं किन जीवों में देखने को मिलेगी, तो उत्तर ऑर्डर यानी गण होगा। समझ रहे हो? तो एक सवाल ये आ सकता क्रम का, आपको क्रम पूछे ये वाला। दूसरा सवाल आ सकता सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? स्पीसीज, जाति। तीसरा सवाल सबसे ज्यादा विशेषताएं यानी समानताएं किसमें देखने को मिलेगी? जाति के अंदर। तो ये तीन सवाल बड़े महत्वपूर्ण हैं जो यहां से पूछे जाते हैं। और एसीएफ के सिलेबस में पहले ही लाइन है स्पीसीज कॉन्सेप्ट। भैया एसीएफ का जो सिलेबस है, किसी भी exam का जो सिलेबस होता है वो सिलेबस उस exam की आत्मा होती है। और आत्मा को अगर स्वीकार कर लेते हैं, अच्छी तरह से पढ़ लेते हैं, तो परमात्मा से मिलन होता है। आत्मा परमात्मा और परमात्मा आपका सिलेक्शन करता है, है ना। तो इसलिए सिलेबस की ही पहली लाइन टैक्सोनॉमी के अंदर स्पीसीज कॉन्सेप्ट की। यानी अगर मैं आपसे कहूं दूसरा सवाल क्या बन सकता है, दूसरा सवाल बनेगा कि जाति की, यस एक और शब्द बड़ा अच्छा है, जाति शब्द जो दिया था वो जॉन रे ने दिया था। साइंटिस्ट बड़ा महत्वपूर्ण है क्योंकि कुछ डेटाबेस क्वेश्चन पूछे जाते हैं exam में। जॉन रे, जॉन रे की बात करते हैं जिसने जाति शब्द दिया था, और जॉन रे ही था जिसने जाति की अवधारणा दी थी। तो प्रश्न आ जाए जाति की अवधारणा किस वैज्ञानिक ने दी? जॉन रे ने। जाति शब्द किसने दिया? जॉन रे ने। ठीक है भाई। और दूसरा जो महत्वपूर्ण सिलेबस की लाइन है, जातीय अवधारणा में जैविक जाति। अगर सवाल आ जाए जैविक जाति यानी बायोलॉजिकल स्पीसीज, अंग्रेजी में बायोलॉजिकल स्पीसीज, ये कॉन्सेप्ट देने वाला वैज्ञानिक कौन था, साइंटिस्ट कौन था भाई? बोलो। यहां जो बात करते हैं साइंटिस्ट मायर, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। मायर ने ही जैविक जाति की अवधारणा दी और जाति की परिभाषा दी। तो सवाल बड़ा महत्वपूर्ण है, अगर आ जाए कि जैविक जाति को परिभाषित करने वाला वैज्ञानिक कौन था, मायर था। जाति की धारणा किसने दी थी? जॉन रे ने दी थी। तो अगर मैं एसीएफ की बात करता हूं तो सवाल जो जाति से बनने वाले हैं इसके अलावा नहीं बनते हैं। समझ में आया? यानी जो भी कॉन्सेप्ट पढ़े उसकी एप्लीकेशन बड़ी महत्वपूर्ण है और इससे बाहर exam में क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। क्लियर है भाई? चलें आगे दोस्तों, चलिए दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं। Name the organisation which provides rules for naming animals. ये भी सिलेबस के अंदर इंपॉर्टेंट गिवन है नामकरण के बारे में। अगर हम बात करते हैं जंतुओं के नाम देने के बारे में बात कर रहे हैं, कौन सी संस्था काम करती है, कौन सा संगठन काम करता है। अगर हम बात करते हैं, पहला शब्द दे रखा है आईसीवीएन, भाई पूरा नाम क्या है? I international, international code of viral nomenclature, विषाणुओं के नाम देने वाली संस्था ICVN, international code of viral nomenclature. समझ में आया आप लोगों को? यानी ये जो संस्था है वो वायरस के नाम देगी, विषाणुओं के नाम देने वाली संस्था है। आईसीबीएन का मतलब international code of botanical nomenclature. शब्द आया बी का बॉटेनिकल। भाई बॉटेनिकल का मतलब क्या होता है? वनस्पति का, यानी पादपों के नाम, यानी प्लांट के नाम देने वाली ये संस्था है। यानी प्लांट के नाम कौन देती है? आईसीबीएन। आईसीबीएन वायरस के नाम के लिए। फिर शब्द है ICNCP, international code of nomenclature for cultivated plant. CP का मतलब है कल्टीवेटेड प्लांट, यानी जो फसलें से संबंधित है, जो हम कल्टीवेट प्लांट करते हैं, यानी क्रॉप से संबंधित है, फसलों से संबंधित है। ठीक है जी, समझ में आया दोस्तों? आईसीएनसीपी का मतलब कल्टीवेटेड प्लांट होगा। सवाल पूरा नाम भी exam में आ सकता है, जी हां, वो आपसे फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं exam में। और लास्ट है ICZN, international code of zoological nomenclature, ZN, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट जूलॉजी का है तो सवाल भी यहीं से पूछा, जंतुओं के नाम देने वाली संस्था आईसीजेडएन। तो सही जवाब क्या होगा? आईसीजेडएन। समझ में आया? जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर।
यानी यहां हम बात करते हैं ये एनिमल्स का नाम देगी। अब एक इससे जुड़ी दूसरी बात, पहला सवाल तो ये जंतु के नाम कौन देता है, पादपों के कौन देता है, विषाणु के कौन देता है, ठीक। अब जो नामकरण की चीज आती है, नॉमेनक्लेचर जिसको कहते हैं। अगर मैं कहूं आपसे नामकरण के नियम की बात करें, नाम देने के लिए जो शुरुआत की थी 1961 के अंदर, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, 1961 के अंदर आईसीबीएन ही आएगा बच्चों। वैसे बॉटनिकल है पर नाम देने की शुरुआत के लिए 1961 में आईसीबीएन का नाम ही जाता है और इसके अंदर बहुत सारे सुधार किए गए और नामकरण पर भी सवाल बनने के चांस बहुत ज्यादा है। अगर मैं एक सवाल का उदाहरण आपके सामने रखूं, जैसे अगर मैं कहता हूं कि मैंगो की बात करता हूं, आम की बात करते हैं, ठीक, जिसका वैज्ञानिक नाम होता है मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका। अब यहां मैंजीफेरा इंडिका की बात करते हैं तो मैंजीफेरा जो है वो जीनस वंश है। क्या है? वंश है, जीनस है। अंग्रेजी में भी याद रखें, इंडिका जाति है यानी स्पीसीज है। क्या है? स्पीसीज है। और अगर मैं बात करता हूं इसको देने वाले वैज्ञानिक नाम को देने वाले वैज्ञानिक थे लीनियस डॉट। अब एक और नई चीज सुनिए, वंश पहले आएगा फिर जाति आएगा। इसी चीज को कहते हैं द्विनाम्य पत्ती, बाइनोमियल सिस्टम। ये जो नाम दिया जाता है ये नाम भाई बाइनोमियल सिस्टम, द्विनाम्य पत्ती, हिंदी में द्विनाम्य पत्ती, जिसको लीनियस की बात करते हैं जिसने दिया था। मैंजीफेरा वाले वंश आएगा, फिर जाति आएगी और पीछे साइंटिस्ट का नाम आएगा जिसने दिया लीनियस ने। साइंटिस्ट के नाम को अंडरलाइन में नहीं रखते, और अगर हम हाथ से लिखेंगे तो अंडरलाइन करेंगे और कंप्यूटर से टाइप होगा तो ये इटैलिक होगा, तिरछा होगा वैज्ञानिक नाम। और वैज्ञानिक नाम लैटिन भाषा में लिखे जाते हैं क्योंकि लैटिन में अब कोई चेंज या बदलाव नहीं होते हैं, एक मृत भाषा की तरह है। तो समझ में आया? तो इस तरह से नामकरण में पहले वंश, फिर जाति, फिर वैज्ञानिक का नाम आता है। ये प्रश्न बनेंगे इसमें वही नामकरण या नॉमेनक्लेचर से संबंधित सवालों में। चलिए फिर आगे के प्रश्न की बात करते हैं।
बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल है, फिर सिलेबस की लाइन है भाई, सिलेबस की लाइन टू लाइन करना है, उस पर आधारित सवालों की खूब प्रैक्टिस करनी है। आप फॉरेस्ट ऑफिसर बनेंगे और इसको बनने से कोई रोक नहीं सकता। चलिए सवाल क्या है, five kingdom classification was proposed by. बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है और मैं ऑप्शन भी बड़े मस्त लेके आया हूं। देखिए पांच जगत की बात कर रहा है, हिंदी में इसको कहते हैं पांच जगत और अंग्रेजी में फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन वर्गीकरण। पहला ऑप्शन है लीनियस। लीनियस वो वैज्ञानिक था जिसने टू किंगडम दिया, टू किंगडम, प्लांटी और एनिमेलिया। ओके, हैकल जिसने थ्री किंगडम क्या दिया भाई, अपन ऐसे लिख लेते हैं जरा आसान रहेगा, टू किंगडम और इसने थ्री किंगडम। हैकल वैज्ञानिक जिसने प्रोटिस्टा के बारे में बताया, कॉपलैंड ने फोर किंगडम के बारे में बताया और आर एच विटेकर वैज्ञानिक था जिसने फाइव किंगडम के बारे में बताया। क्योंकि सिलेबस में लिखा हुआ है फाइव किंगडम का कॉन्सेप्ट समझाना है, तो भैया अगर हम बात करते, बहुत बढ़िया, सारे आंसर आप अच्छे दे रहे हो, तैयार हो आप तो फॉरेस्ट ऑफिसर बनने के लिए। बस एक थोड़ी सी एनर्जी की और बूस्टर की बस ये जरूरत है, इसको बनाए रखें, कोई नहीं रोक सकता आपको फॉरेस्ट ऑफिसर बनने से। चलिए तो सही जवाब डी दिया आप लोगों ने, बिल्कुल सही है, आर एच विटेकर। पांच जगत यानी फाइव किंगडम को देने वाला वैज्ञानिक आर एच विटेकर था। और पांच चीजें क्या थी? पहला मोनेरा, फिर प्रोटिस्टा, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, बिल्कुल बहुत बढ़िया, मोनेरा प्रोटिस्टा, बिल्कुल पिया शर्मा ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटी और एनिमेलिया। अब यहां से क्या सवाल बनने वाले, चलिए क्वेश्चन आया है कि सिक्स किंगडम किसने दिया? कार्ल वूज, याद रखना भैया, कार्ल वूज साइंटिस्ट था जिसने सिक्स किंगडम दिया और उसने थ्री डोमेन का कॉन्सेप्ट दिया था, यानी मोनेरा को भी डिवाइड कर दिया था आर्की बैक्टीरिया और यूकेरिया के अंदर, जो हम आगे पढ़ेंगे बॉटनी के अंदर पार्ट है वैसे ये। चलिए अब एक सवाल इससे जुड़ा हुआ मैं कहना चाहता हूं, फाइव किंगडम के अंदर क्या सवाल बनते हैं, कुछ हटकर सवाल की बात करूंगा मैं। फाइव किंगडम के अंदर जो पहला सवाल मैं कहना चाहता हूं वो मोनेरा पर आता है। मोनेरा पे क्या चीज बनेगी कि मोनेरा जो होते हैं प्रोकैरियोट्स होते हैं। क्या होते हैं भाई ये? प्रोकैरियोट्स होते हैं।
ठीक, बाकी सारे जो किंगडम है वो यूकैरियोट होंगे। बहुत बढ़िया कार्ल वुज, बिल्कुल। दूसरी जो सवाल की बात करते हैं कि प्रोकैरियोट्स है और दूसरा ये यूनिसेलुलर होते हैं। यूनिसेलुलर का मतलब एक कोशिकीय, यूनिसेलुलर यानी एक कोशिकीय होते हैं, ये चीज याद रखें। और एक अच्छा सवाल बनेगा कि मोनेरा के अंदर बैक्टीरिया आते हैं जो पेप्टिडोग्लाइकेन कोशिका भित्ति या सेल वॉल को रखते हैं। दूसरा बड़ा फेवरेट सवाल बनता है प्रोटिस्टा का, मैं उन्हीं की बात करूंगा जो सवाल बनते हैं। प्रोटिस्टा खास क्या बात है पता प्रोटिस्टा की? प्रोटिस्टा कैसे हैं? यूनिसेलुलर है पर यूकैरियोट्स होते हैं। जनरली बात करते हैं प्रोकैरियोट्स एक कोशिका वाले ही होते हैं, पर प्रोटिस्टा की मैं बात कर रहा हूं इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि ये जो है यूनिसेलुलर है, एक कोशिकी है, पर यूकैरियोट्स होते हैं। कैसे होते हैं? यूकैरियोट्स होते हैं। ये चीज ही सबसे अलग है जहां सवाल बनता है। ठीक है भाई, बाकी चीजों के अंदर हम नहीं जाते हैं क्योंकि बाकी तो सारे बहुकोशिकीय होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। फंगस में एक चीज बोल देता हूं, फंगस की जो कोशिका भित्ति सेल वॉल होती है वो काइटिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। भाई दोनों मीडियम के स्टूडेंट्स है इसलिए मेरे को बाइलैंग्वेज यूज करना पड़ रहा है भाई, ठीक है ना। काइटिन, काइटिन जो होता है वो फंगस के अंदर होगी भाई। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है कि जो फंगस होते हैं उसमें जो कोशिका भित्ति सेल वॉल होती है वो काइटिन की बनी होगी। ये जो सवाल है बड़े महत्वपूर्ण है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन से। ठीक है भाई, चलिए आगे सवाल की बात करते हैं। फिर सिलेबस की लाइन, वाइल्ड एनिमल्स, चलो हिंदी में ज्यादा यूज करेंगे अपन। Wild animals are kept in, wild का मतलब है भाई जंगली जंतुओं की बात कर रहे हैं हम। बड़े महत्वपूर्ण सवाल है और मुझे उम्मीद है कि यहां से सवाल निकलेंगे। मैंने बिल्कुल सिलेबस के बेस पर क्वेश्चन डिजाइनिंग की है और इससे आसपास जो भी सवाल बन सकते हैं वही बने हैं। पुराने पेपर को भी देख लेना, बिल्कुल वैसे सिलेबस के आधार पर सवाल डिजाइन होते हैं। Wild animals are kept in, जंगली जंतुओं को कहां रखा जाता है? अगर हम बात करते हैं, पहला है जूलॉजिकल पार्क। जूलॉजिकल पार्क यानी जंतु उद्यान, बिल्कुल रखा जाएगा। अब इस सवाल में क्या खास बात है, बड़ा आसान तो लग रहा है। कभी भी सवालों के पहले ऑप्शन पर आंसर मत देना, सारे ऑप्शन को पढ़ लेना, क्योंकि हो सकता है कि कुछ ऑप्शन जो ऐसे भी हो कि और भी जा रहा हो। दूसरा है भाई एक्स सीटू और इन सीटू, क्या मतलब होता है? बहिस्थानी।
इन सिटू का मतलब अंतस्थाने। चलिए, अगर मैं किसी शेर को, टाइगर को या जंतुओं को एक छोटे से एरिया में रखते हैं जहां उसका घर नहीं होता, जहां उसका घर नहीं है, हम उसको संरक्षित कर रहे हैं, मनोरंजन के लिए कर सकते हैं, एंटरटेनमेंट के लिए कर सकते हैं, जैसे उद्यान, biological park, zoological park, zoo, ये जानवरों का, एनिमल्स का खुद का आवास नहीं होता, हम उनको संरक्षित करते हैं, तो उस चीज को हम कहते हैं बहिस्थान, यानी उनके प्राकृतिक आवास से बाहर उनको संरक्षित कर रहे हैं, इसको कहते हैं एक्स सिटू। इकोलॉजी का भी फेवरेट सवाल बनता है ये, यानी जब किसी जंतु को हम किसी उसके प्राकृतिक आवास से बाहर संरक्षित करते हैं उसको कहते हैं एक्स सिटू। जितने भी गार्डन, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं सब लोगों के, ठीक है भाई, उसको एक्स सिटू कहते हैं। जो भी छोटे छोटे पार्क जो होते हैं, जूलॉजिकल पार्क, बॉटनिकल गार्डन की हम बात करते हैं, ये सारे। इन सिटू का मतलब उसका प्राकृतिक आवास है। प्राकृतिक आवास का मतलब मैं बात करूं अभ्यारण्य की, सेंचुरीज की, नेशनल पार्क की, हॉट स्पॉट्स की, बायोस्फीयर रिजर्व, जैव मंडल की बात करें, जहां जैव संरक्षित एरिया की बात कर रहा हूं, क्षेत्र की बात कर रहा हूं, बड़े बड़े क्षेत्र होते हैं जहां उन जीवों का प्राकृतिक आवास होता है, उसको कहते हैं इन सिटू। तो यहां वाइल्ड एनिमल्स की बात कर रहे हैं, तो यहां जो हम बात करें उनको कहां रखा जाएगा भाई, वाइल्ड एनिमल्स को कहां रखा जाता है? एक्स सिटू भी है और जूलॉजिकल पार्क, दोनों सही है, तो बोथ ए एंड बी। समझ में आया? डी आंसर बिल्कुल सही लोगों ने दिया है भाई, बहुत लोगों ने सही जवाब दिया है, बोथ ए एंड बी आएगा, क्योंकि इन सिटू जो होता है वो प्राकृतिक आवास है, वहां हम संरक्षित नहीं करते उनको। बहुत बढ़िया, चलें आगे सवाल पर। मैच द कॉलम है, आपको मैच करना है। ऐसे सवाल भी मैंने सारे पैटर्न रखे हैं, स्टार्ट हो जाइए, आप जवाब देना दे सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, मैं देख रहा हूं लोगों को। चलिए समझते भी रहेंगे। और ये भी सिलेबस की लाइन लेकर आया और मुझे उम्मीद है यहां से छपा हुआ सवाल एसीएफ के अंदर। तो ये radial symmetry, pseudo segment, pseudocoelom और एसिलोम, यानी मैं बात कर रहा हूं यहां पर सममिति की, मैं बात कर रहा हूं यहां खंडन की, मैं बात कर रहा हूं यहां गुहा की। ठीक है भाई, हिंदी मीडियम वालों के लिए रेडियल सिमेट्री का क्या मतलब है? रेडियल सिमेट्री का मतलब यूं समझिए कि ये स्टारफिश बना रहा हूं मैं, पांच भुजाएं होती है, चलिए बन गई। अब इसके सेंटर से, केंद्र से मैं इस तरह से कट करता हूं, किया। और ये जो भाग दिख रहे हैं आपको, अगर ये सारे भाग बराबर है तो इसको कहते हैं रेडियल यानी अर्य सममिति। क्या बोलते हैं? अर्य सममिति। दीजिए जवाब दीजिए, मैं फिर बताऊंगा आपको। अर्य सममिति का मतलब किसी भी जीव के केंद्रीय अक्ष से काट काटी जाए तो सारे भाग बराबर प्राप्त होते हैं, उसको कहते हैं अर्य सममिति। और अर्य सममिति रेडियल में एक छोटी सी लाइन याद कराना चाहता हूं आपको, बड़ा महत्वपूर्ण होगा, ट्रिक बता रहा हूं आपको। रेडियल सममिति यानी सिमेट्री की बात कर रहा हूं मैं, हिंदी में इसको बोलते हैं भाई अर्य, थोड़ा दोनों मीडियम रहेगा। शीला, टीना, तारा, सब पूरे रेडी, तैयार है भाई। दो लड़कियां हैं, बिल्कुल तैयार हो चुकी है शादी वगैरह में जाने के लिए, कुछ भी समझ लीजिए। शीला, टीना, तारा सब पूरे रेडी। शीला का मतलब सिलेंट्रेटा, बड़े महत्वपूर्ण है, कोई भी सवाल गलत नहीं होगा। टीना का मतलब टीनोफोरा, तारा का मतलब तारा मछली यानी स्टारफिश की बात कर रहा हूं मैं। सब पूरे का मतलब सम पोरीफेरा, सम पोरीफेरा, पूरे का मतलब सम पोरीफेरा, और रेडी का मतलब रेडियल। कैसे? रेडियल। आ गया समझ में? कोई भी सवाल आएगा, कैसा भी सवाल आए, आंसर यही जाएगा। तो अब रेडियल समिति की, अर्य समिति की अगर उदाहरण पूछे, सिलेंट्रेटा के सारे सदस्य, टीनोफोरा के सदस्य, स्टारफिश यानी इकाइनोडर्मेटा के सदस्य और कुछ पोरीफेरा। अब कहोगे कुछ कौन सा? ल्यूकोसोलेनिया। ल्यूकोसोलेनिया जो होते हैं वो अर्य समिति को प्रदर्शित करने, बाउंसर सवाल आए तो ध्यान रखना, ल्यूकोसोलेनिया। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। चलिए दूसरे ऑप्शन की तरफ चलते हैं, सूडो सेगमेंट। सूडो का मतलब आभासी। जनरली हम बात करते हैं, ध्यान रखना, हम कॉर्डेटा में आते हैं, हमारे क्या है, हाथ पैर वगैरह खंडित है, है ना। तो कॉर्डेटा के जितने पृष्ठवंशी जितने होते हैं वो खंडित जीव होते हैं सब। कैसे होते हैं? खंडित। हमारे खंडित बाहर नहीं, हमारे अंदर की तरफ दिख रहे हैं आपको, है ना। आर्थ्रोपोडा के मेंबर की बात करता हूं, है ना। आर्थ्रोपोडा के मेंबर भी सेगमेंटेड होते हैं, खंडित होते हैं। समझ में आया? एनिलिडा की बात कर रहा हूं, वो भी खंडित होते हैं। तीन चीज याद रखना, सवाल ये भी बन सकता है इनमें से कौन सेगमेंटेड नहीं होता, खंडित नहीं होता।
कॉर्डेटा होंगे, दूसरा बोलो कौन होंगे? एनिडा और आर्थ्रोपोडा के लोग होंगे। समझ में आया? जीव जो होंगे, ऑर्गेनिज्म जो होंगे। यहां सवाल है सूडो सेगमेंट, आभासी खंडित। और अगर आभासी का मतलब है पेपर कैसा दिखता है आपको, लाइन वाली कॉपी में पेज कैसे होते हैं, लाइनें होती है पर आप हाथ लगाओगे खंड नहीं दिखते हैं, है ना? ऐसा ही चीज होती है प्लेटी हेलमिन्थीस के सदस्यों में। प्लेटी हेलमिन्थीस जिसमें टीनिया, फैशियोला की बात कर रहा हूं मैं, वो आभासी खंडन को, सूडो सेगमेंट को प्रदर्शित करते हैं। समझ में आ गई चीजें? फिर है सूडोसिलोम, आभासी गुहा। इसकी भी ट्रिक बताता हूं, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल बनता है। यहां चीज आ गई समझ में। अब यहां चीज यही ले लेते हैं अपन। एसीपी याद रखना बच्चों, एसीपी। तो साथियों एसीपी का मतलब क्या होता है? एसीपी, ए का मतलब ए सिलोम, एसी का मतलब ए सिलोम, यानी अगुआ, अगुआ या अगुये जीव, ऐसे जीव जिनमें गुहा नहीं होती है। एसीपी, असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस, याद रह जाएगा एसीपी, प्रद्युम्न सिंह नाम बहुत सुना होगा। ए सिलोम अगुये जीव, तो पी को चुराना है। पी का मतलब यहां पर क्या है? पोरीफेरा से प्लेटी हेलमिन्थीस, पी से पी तक, पी से पी तक उदाहरण याद रखने, एग्जाम्पल याद रखने हैं। यानी जो भी पोरीफेरा से है सदस्य, पोरीफेरा से प्लेटी हेलमिन्थीस, कौन से भाई? प्लेटी हेलमिन्थीस के सदस्य अगुह्य होंगे, याद हो गया। और अगर मैं बात करता हूं, अब देखो डायरेक्ट समझाता हूं, अगुह्य में ए सी पी, पोरी से प्लेटी हेलमिन्थीस। दूसरा समझिए, जब अगुह्य यानी गुहा है ही नहीं, फिर क्या होगा? कुछ कुछ गुहा होगी, कुछ कुछ का मतलब आवासी, क्या होगा? आवासी गुहा, सूडोसिलोम, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? सूडोसिलोम। बहुत बढ़िया। आवासी के अंदर ध्यान रखना सूडोसिलोम, आवासी कुछ कुछ। और यहां एक बड़ा फेमस सवाल है और ये मुझे उम्मीद है और आ चुका सवाल है, एस्केलमिन्थीस, जिसके अंदर फेमस एग्जांपल एस्केरिस, एक ही संघ है, फाइलम है। इसलिए मेडिकल का कहें या हम कहें एसीएफ का कहें, ये तो फेवरेट क्वेश्चन है और मुझे उम्मीद है वापस आने की सवाल। आवासी गुई आ चुका सवाल है, एस्केलमिन्थीस की सदस्य होते हैं, इसलिए एक ही उत्तर जाता है, इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। और बाद में बच्चों क्या हो गया इसके अंदर? अगुह्य हुआ, आवासी गुहा हुआ, फिर क्या होगा? गुह्य सिलोम, क्या बोलते हैं इसको? सिलोम कहते हैं, यानी जिसमें गुहा उपस्थित होगी। एस्केलमिन्थीस के बाद कौन आता है? एनेलिडा।
एनेलिडा से कॉर्डेटा, एनेलिडा से कॉर्डेटा के सदस्य सब गुही होंगे। ट्रिक याद रखना या एक सीक्वेंस याद रखना, इसके बाद क्वेश्चन नहीं जाएगा। ठीक है जी, चलें आगे। चलो अब उत्तर दे देते हैं भाई। रेडियल सिमेट्री, चलिए कौन सिलेंट, ये हाइड्रा। सूडो सेगमेंट क्या मैच करेगा इसके अंदर? सूडो सेगमेंट के अंदर भाई ए सिलोम भी दे रखा है सूडो सेगमेंट के अंदर जो मैच करते हैं अपन आवासी के अंदर, टीनिया जा सकता है इसके अंदर। और फिर आ गया सूडोसिलोम, सूडोसिलोम के अंदर आवासी के अंदर एस्केरिस और ए सिलोम के अंदर फैशुला प्लेटीहेलमिन्थिस का। तो मैच कीजिए ए में टू, ये टू, और फिर हम बी में बात कर रहे हैं फोर, ये फोर, सी में बात कर रहे हैं फर्स्ट और डी में थर्ड, यानी फोर डी आंसर। और बहुत लोगों ने बहुत अच्छा जवाब पहले ही दे चुका है, बिल्कुल वेरी गुड। चलिए ये हो चुके हैं अपने नेक्स्ट सवाल की बात करते हैं। एक और फेवरेट सवाल, अच्छा सवाल, मैच द कॉलम का है। पूरा वीडियो देखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहीं से निकलने वाले सवाल। पैरामीशियम, प्लाज्मोडियम, लेशमानिया, साइकोन पूरे सिलेबस के मेंबर है जो दे रखा है सीएफ में। और कुछ विशेषताएं देखिए, फ्लेजिला, सीलिया, कोइनोसाइट और स्पोरोजोइट दे रखे, मैच करना है। पैरामीशियम पहला है। अब पैरामीशियम की बात सुनिए, पैरामीशियम को वैसे प्रोटेस्टा में रखा जाता है, प्रोटेस्टा के अंदर भी प्रोटोजोआ के सदस्य होते हैं और पैरामीशियम के चारों तरफ सीलिया होते हैं जो उनकी गति में सहायता करते हैं। पैरामीशियम की जो संरचना होती है वो स्लीपर की तरह होती है, चप्पल की तरह होती है, इसलिए पैरामीशियम को स्लीपरी एनिमल्स भी कहते हैं। आंसर देते रहिए, मैं चेक करूंगा आप लोगों के, बिल्कुल आ रहे हैं जवाब। तो पैरामीशियम को स्लीपर एनिमल्स कहते हैं क्योंकि उसकी संरचना चप्पल जैसी होती है, उसके चारों तरफ सीलिया होते हैं जो उनकी गति में सहायता करती है। और दोस्तों एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है और फिर उम्मीदों में रहता है कि दो केंद्रक वाला जीव कौन सा होता है? पैरामीशियम। तो पैरामीशियम के जितनी ज्यादा चीजें हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, वही आती है एग्जाम में। दो केंद्रक वाला जीव पैरामीशियम, सीलिया जिसके चारों तरफ पैरामीशियम, स्लीपर जैसी शक्ल पैरामीशियम। क्लियर? तो यहां मिलाते हैं, ये मिला सीलिया। प्लाज्मोडियम, अब एक छोटा जनरल सवाल आता है, हम कहते हैं मलेरिया, मलेरिया किससे होता है? मच्छरों से नहीं होता, मच्छर तो फैलाते हैं, एनोफिलिस वेक्टर होता है, वाहक होते हैं। मलेरिया जो रोग होता है वो प्लाज्मोडियम से होता है। और प्लाज्मोडियम क्या है?
क्या है? प्रोटोजोआ है। क्या है? प्रोटोजोआ। प्लाज्मोडियम के अंदर वाइवैक्स, मलेरी, फैल्सीपेरम, ओवेल, ये जातियां बड़ी महत्वपूर्ण हैं जहां से सवाल पूछे जाते हैं। और सबसे घातक अगर पूछे तो प्लाज्मोडियम, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं। सबसे घातक मलेरिया किसके वजह से होता है? फैल्सीपेरम से होता है। दिमागी बुखार आता है, हड्डियां, हड्डी तोड़ बुखार आता है, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम। एक सवाल ये याद रखना। अब एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल पिछली बार भी पूछा गया था एसीएफ के अंदर प्लाज्मोडियम से सवाल। हमें जो मलेरिया रोग होता है प्लाज्मोडियम से, तो प्लाज्मोडियम की कौन सी संक्रमित अवस्था होती है जिससे मलेरिया रोग होता है? स्पोरोजॉइट। किससे होता है भाई? स्पोरोजॉइट से होता है। क्या करते हैं अब देखो प्लाज्मोडियम क्या करे, एक जो मॉस्किटो होता है एनोफिलिज्म, ध्यान रखना मादा एनोफिलिज मच्छर वाहक होता है, मुझे काटा, उसके लार्वा, इसमें बात करते हैं भाई उसकी स्लाइवा, लार के अंदर जो स्पोरोजोइट्स होते हैं, ये यही रोग के लिए उत्तरदायी। उस मादा एनोफिलिस की लार में स्पोरोजोइट्स होते हैं, हमारे रक्त में जाएंगे, आधे घंटे के अंदर लीवर में चले गए, हमारे लीवर के अंदर ये चक्र चलाते हैं। अब एक और सवाल आ रहा है, हमारे अंदर, हमारे अंदर अलैंगिक चक्र चलता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन चलता है भाई। क्या चलता है? एसेक्सुअल, ठीक है, लेशमानिया आगे आएगा भाई, ठीक है। हमारे अंदर, मनुष्य के अंदर अलैंगिक है ना, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन चलेगा प्लाज्मोडियम का। और हमारे अंदर बनते गैमेटोसाइट्स, गैमेटोसाइट्स बनेंगे। हमारे शरीर के अंदर दो जगह अटैक करता है प्लाज्मोडियम, लीवर और आरबीसी। ध्यान रखना, यह भी अच्छा सवाल है। लीवर पर सबसे पहले हमला होगा, क्यों भाई? लीवर रहने की जगह देता है, रक्त में रहेगा डब्ल्यूबीसी मार देगी। लीवर में ग्लाइकोजन होता, खाना मिलता है, तो खाने के लिए, सुरक्षा के लिए प्लाज्मोडियम के जो स्पोरोजोइट्स होते हैं वो लीवर में जाकर रहते हैं, ठीक है भाई। और फिर उस लीवर कोशिका को तोड़कर रक्त में जाते हैं, रक्त में जाने के बाद आरबीसी को संक्रमित करते हैं। अब बड़ा और सवाल आ रहा है दोस्तों, आरबीसी के अंदर एक और संरचना बनती है, याद रखना, हीमोजोइन। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, सारे सवाल है, यहीं से तो सवाल बनेंगे। हीमोजोइन जब बनता है, आरबीसी टूटती है, हीमोजोइन जब बनता है, और हीमोजोइन की वजह से ही बुखार आता है। कप कपी के साथ बुखार आना मलेरिया का मुख्य लक्षण माना जाता है। कप कपी के साथ बुखार इस विषयुक्त पदार्थ की वजह से, इस टॉक्सिन की वजह से आता है, याद रखना, हीमोजोइन की वजह से। और जब आरबीसी संक्रमित नहीं होती तो बुखार उतर जाता है, इसलिए मलेरिया में आवर्ती ज्वर आते हैं। कैसे आते हैं? आवर्ती ज्वर। तो चलिए मैच कर दिया। फिर हम बात करते हैं इसके अंदर भाई एक और भी अच्छी चीज बता देता हूं, मलेरिया के रोग के लिए कौन सी दवा जिसको नोबेल पुरस्कार के लिए भी चुना गया था फिलहाल, है ना, एक जो चाइनीज ड्रग होती है, है ना, चाइनीज ड्रग के लिए इसको नोबेल पुरस्कार है। क्लोरोक्वीन जनरली अपन यूज करते हैं, आर्टी ईथर आर्टीमीथर जो प्रकार है, इसके लिए नोबेल प्राइज अभी मिला है, 2015 के आसपास मिला था। तो ये थोड़ा बाउंसर सवाल है, फिलहाल याद रखें। लेशमानिया, लेशमानिया की बात करते हैं। लेशमानिया के अंदर फ्लेजिला होते हैं साहब। कैसे होते हैं? फ्लेजिला। हम आगे बात करेंगे लेशमानिया की। साइकॉन पोरीफेरा का सदस्य है और कोइनोसाइट सेल्स होते हैं भाई। क्या होती है कोइनोसाइट सेल्स? कॉलर सेल्स को बोलते हैं। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। पोरीफेरा के अंदर कोइनोसाइट्स या कॉलर सेल्स पाई जाती है और ये जो कोइनोसाइट्स है ये खुद भी फ्लेजिलेटेड होती है, कशाभिकाएं होती है इनके अंदर भी। ये भी बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, ठीक है। किसी भी संघ के अंदर कोशिकाओं के अंदर कशाभिकाएं नहीं है, पर कशाभिका युक्त जो संरचनाएं हैं वो पोरीफेरा के कोइनोसाइट सदस्यों के, ये जो कोइनोसाइट कॉलर सेल्स होती है, ये कशाभिका युक्त फ्लेजिला युक्त कोशिकाएं होती है। ठीक है जी, मैच करते हैं। ए टू ये मैच कर रहा है, बी फोर, सी वन और डी थ्री। डी ऑप्शन बिल्कुल सही, लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। आ गया लेशमानिया, चलिए इंतजार खत्म, लेशमानिया की बातें शुरू। लेशमानिया डोनोवानी, बिल्कुल अभी जवाब आया था, बिल्कुल सही बोला है, लेशमानिया डोनोवानी, बिल्कुल आपकी पढ़ाई जबरदस्त चल रही है। लेशमानिया डोनोवानी की बात करें, ये कशाभिका फ्लेजिला युक्त है प्रोटोजोआ। और यहां मैं अगर बात करता हूं कुछ सवालों की, बड़े बेहतरीन सवाल बनेंगे यहां से और मुझे उम्मीद फिर आने की। Sleeping sickness, sleeping sickness African निंद्रा रोग है, बहुत नींद आती है, अफ्रीकन निंद्रा रोग होता है ट्राइपेनोसोमा, किससे भाई? ट्राइपेनोसोमा ब्रूजा क्रूजाई, है ना, ट्राइपेनोसोमा क्रूजाई, यहां इस वजह से ये स्लीपिंग सिकनेस होता है। काला आजार के लिए उत्तरदायी लेशमानिया है, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है लेशमानिया। डायरिया की बात करते हैं तो जियार्डिया, मैं सारे सदस्य वही लिख रहा हूं, इन सब के अंदर कशाभिका हैं, सबके अंदर कशाभिका, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है सबका। डायरिया के लिए जियार्डिया है ना, वैसे डायरिया एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका से भी होता है, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल बनता है। एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, अमीबिया पेचीज, अमीबिक डिसेंट्री, उसमें भी डायरिया होता है। मलेरिया के लिए भाई प्लाज्मोडियम होता है, कौन होता है? प्लाज्मोडियम। और संक्रमित अवस्था स्पोरोजॉइट। कौन सी? स्पोरोजॉइट। चलिए, तो क्या आंसर निकला? सबका आंसर बिल्कुल सही आया है, काला अजार इसका सही उत्तर है, लेशमानिया। अब मैं थोड़ी सी हिस्ट्री में जाऊं, काला अजार का मतलब क्या होता है? स्किन का काला पड़ना। इसको डम डम फीवर भी बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं? डम डम फीवर। अब आप कहोगे ये डम डम फीवर क्यों पड़ा? कोलकाता के अंदर एक कस्बा है छोटा सा डमडम, और वहां पर ये फीवर फैला था तो नाम डमडम फीवर रखा गया। इसमें स्किन का रंग काला पड़ जाता है, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। और यहां इसका एक वाहक होता है, वो भी बड़ा महत्वपूर्ण सवाल होता है। कौन बता सकता है इसके लिए वाहक जो होती है फ्लाई होती है भाई? बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं, सैंड फ्लाई। याद रखना भाई, सैंड फ्लाई जो एक वाहक है इस बीमारी रोग के लिए। तो इससे संबंधित जितने सवाल थे वो यही बनते हैं दोस्तों, इसके बाहर सवाल नहीं पूछा जाएगा। चलिए, water transport system. Water transport system का मतलब है जल परिवहन तंत्र। जल परिवहन तंत्र। एक और नाम भी अगर exam में पूछा जा सकता आपको, canal system, water canal system. बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है और कंफ्यूजन एक के साथ होता, मैं अभी बताने वाला हूं आपको। बिल्कुल जवाब दे रहे हैं आप लोग, बिल्कुल। Water transport system is not presenting. Leucosolenia Porifera के सदस्य, साइकॉन पॉरीफेरा का सदस्य, यूस्पॉन्जिया पॉरीफेरा का सदस्य। मैं बात कर रहा हूं यहां पर एस्टेरियास, एस्टेरियास तारा मछली, इसके अंदर ये नहीं पाया। बिल्कुल सही जवाब है। अब क्या चीज है ये सुन लीजिए, सवाल और बनता, अगर ये सवाल नहीं पूछा गया ना तो सवाल क्या आएगा। सवाल अगर मैं डायग्राम से बना के बताऊं ना तो बड़ा महत्वपूर्ण, बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा आप लोगों को। चलिए, ये पॉरीफेरा के अंदर हम बात कर रहे हैं। अगर मैं बात करता हूं, जो छिद्र दिख रहे हैं आपको, इनको कहते हैं ऑस्टिया। ऑस्टिया से जल, जल जो होता है ऑस्टिया छिद्र से जाएगा अंदर, ठीक, अंदर एक गुहा बनती है, इसको कहते हैं स्पॉन्जोसील। स्पॉन्जोसील गुहा के अंदर गया पानी, और यहां से ऑस्कुलम, क्या होता है भाई? ऑस्कुलम, यहां से जल बाहर।
और इसी को बोलते हैं वाटर कैनाल सिस्टम। क्या बोलते हैं? वाटर कैनाल सिस्टम। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, ये सीक्वेंस भी पूछा जा सकता है। बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं आप लोगों के। जल ऑस्ट्रिया से जाएगा, फिर गुआ स्पोंजोसील में जाएगा और ऑस्कुलम से बाहर निकलेगा जल। इस पूरे सिस्टम को कहते हैं वाटर कैनाल सिस्टम, जल परिवहन तंत्र। अब कंफ्यूजिंग वाला सवाल क्या है? कंफ्यूजिंग वाला सवाल है water vascular system, water vascular संवहन तंत्र आ जाए। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। अगर मैं लिख देता हूं वाटर वैस्कुलर संवहन तंत्र तो आंसर बदल जाएगा दोस्तों, आंसर बदल जाएगा। और ये मिलेगा किसमें? इकाइनोडर्मेटा में। यही तो सवाल है, एग्जामिनर यही उलझाता है, इकाइनोडर्मेटा। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, या तो ये पूछा जाएगा या ये पूछा जाएगा। ठीक है, आ जाएगा एडमिट कार्ड आ जाएगा आप लोगों का, टेंशन मत करो, पढ़ाई पे जोर दो बिल्कुल। चलिए आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बड़ा सवाल है और ये सवाल आ चुका है, फिर भी घुमाकर आया था एसीएफ में। एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट इन, उत्सर्जन तंत्र नहीं मिलेगा किसमें? किसमें उत्सर्जन तंत्र नहीं पाया जाता है? पाइला मोलस्का का सदस्य, लोलिगो मोलस्का का सदस्य, यानी ये दोनों मेंबर जो है मोलस्का के अंदर आते हैं। जहां मिलता है एस्टीरियास इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा। और पेरीप्लेटा किसमें आता है? आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा। तो उत्सर्जन तंत्र की बात करता हूं, किसमें नहीं मिलेगा भाई? एस्टीरियास, यानी इकाइनोडर्मेटा के सदस्य में एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं पाया जाता, उत्सर्जन तंत्र नहीं पाया जाता। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, सीधे सटाक होते हैं। टैक्सोनॉमी बड़ी महत्वपूर्ण है, मैं फिर कह रहा हूं 200 सवालों में से इक्यावन सवाल 2011 के एसीएफ पेपर में पूछे गए थे, इस बार भी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Body cavity of Ascaris, next सवाल है भाई, एस्कीरिस की बॉडी कैविटी, और हम डिस्कस कर चुके हैं। आभासी गुहा याद है, एस जब यह कुछ कुछ गुहा, कौन सा आंसर होगा भाई? इसमें बॉडी कैविटी की बात कर रहे हैं, हीमोसील, साइजोसील, एंटेरोसील और सूडोसील की बात कर रहे हैं। क्या आंसर होना चाहिए इसके अंदर? बॉडी कैविटी की बात करें, सूडोसील यानी आभासी, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, मुझे उम्मीद है इससे, इसलिए मैं यहां लेके आया इस सवाल को। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल लगता है, उम्मीद है आने के लिए, क्योंकि एक ही उत्तर है इसका। आवासीय गुहा जो होती है केवल एस्केहेलमिन्थीस के सदस्यों में ही मिलती है, सूडोसील जिसको बोलते हैं। तो आंसर ये होगा। ठीक है भाई, तो ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। और एंटेरोसील जो होता है, याद बता देता हूं मैं आप लोगों को, इसके अंदर एंटेरोसील ई से चुराना है भाई, ई इकाइनोडर्मेटा से, गुहा की बात कर रहा हूं मैं, इकाइनोडर्मेटा से कॉर्डेटा तक की जो भी गुहाएं होती है, याद करने का सिंपल तरीका, कॉर्डेटा, इकाइनो से कॉर्डेटा तक एंटेरोसील, ई इकाइनो से कॉर्डेटा तक एंटेरो। और सिलोम गुहा कहां से शुरू होती है भाई, कहां से शुरू होती है? एस्केहेलमिन्थीस से शुरू हो जाती है ना। तो यहां एस्केहेलमिन्थीस से एनिडा की बात करेंगे तो उसमें हम बात करेंगे क्या चीज, सीजोसील। क्या होती है बच्चों? सीजोसील की बात करते हैं। ठीक है जी, चलें आगे। आंसर क्या आएगा इसमें? सूडोसील, आवासी गुहा। नेक्स्ट प्रश्न की बात कर रहे हैं, विच इज करेक्ट मैच। ज्यादा से ज्यादा हम करें क्वेश्चन, अच्छा रहेगा हमारी प्रैक्टिस के लिए। बड़ा अच्छा सवाल है, सही बताना है भाई, बड़ा अच्छा सवाल है, ऐसे क्वेश्चन आने की उम्मीद है। मेल पेरीप्लेनेटा, कॉकरोच की बात कर रहे हैं, मेल के अंदर क्या होता है? एनल स्टाइल होता है। नर कॉकरोच की खास बातें हैं मेल एनल स्टाइल। याद रखना, अगर हम नर मेंढक की बात करते हैं तो उसमें वोकल कॉर्ड होता है, नर नर के अंदर ही वोकल कॉर्ड होता है, स्वर रज्जु उसके अंदर विशेषता है। सेम मेल जो कॉकरोच होता है उसमें एनल स्टाइल होते हैं, फीमेल में नहीं होते। बिल्कुल सही जो चीज हम बात करें इसके अंदर, तो ये बिल्कुल ठीक है ना भाई। दूसरा फेरिटीमा नेफ्रिडिया, क्या है भाई? फेरिटीमा नेफ्रिडिया बिल्कुल सही है इसके अंदर। नेरीज पैरापोडिया बिल्कुल सही है इसके अंदर। तो यहां क्वेश्चन के अंदर कुछ दिक्कत आ रही होगी, आपको बताना है यहां पर इनकरेक्ट क्या होगा। फिर ये इनकरेक्ट कौन सा है भाई, इनकरेक्ट कौन सा है? क्वेश्चन है इनकरेक्ट बताना है आपको। मेल पेरीप्लेनेटा एनल स्टाइल सही है। फेरिटीमा किसको कहते हैं भाई? केंचुए को बोलते हैं। किसको? केंचुए को। और केंचुए के अंदर उत्सर्जी जो अंग होता है, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। नेफ्रिडिया बिल्कुल सही है। नेरीज पैरापोडिया गमनांग होते हैं और श्वसन में भी काम करते हैं। ये पैरापोडिया गमनांग है और दूसरा बच्चों इनके अंदर शोषण में भी सहायता करते हैं। एडल्ट एस्केरिस में बाइलेटरल सिमेट्री बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। यहां हम बात करते हैं इसके अंदर जो यहां जो आंसर की बात करते हैं भैया, यहां आपके अंदर फिर मिस्टेक की बात कर रहे हैं।
यहां जो शब्द आना चाहिए आपको, यहां एस्टेरियास की बात करेंगे। क्या बनेगा? यहां थोड़ा मिस्टेक है, मिसप्रिंट है, एस्टेरियास स्टार फिश की बात कर रहा हूं, स्टार फिश, स्टार फिश की बात कर रहा हूं मैं। स्टार फिश के अंदर बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, चलिए क्या चीज आती है याद रखना, इसमें दो एडल्ट और लार्वा, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, हटकर है, ये समिति का सवाल है, ठीक है भाई, समिति का सवाल है। एडल्ट एस्टेरियास यानी स्टार फिश की बात करूं, याद रखना एडल्ट रेडी होते हैं यानी रेडियल अर्य समिति, और लार्वा के अंदर जो होते हैं बाइलेटरल यानी द्विपार्श्व समिति। क्या होता है भाई? द्विपार्श्व समिति। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, हटकर चीज है, इसलिए exam में ज्यादा पूछी जाती है। या एडल्ट एस्टेरियास मान के चलिए जो यहां आना चाहिए था अरिय, पर आंसर क्या दे रखा है? बायलेटरल। सो आंसर जो होता है ये जाएगा, इसमें इनकरेक्ट के लिए हम बात कर रहे हैं, ठीक है भाई। चलें, समझ में आना, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, Taenia solium is characterised by. Taenia solium की बात कर रहे हैं यानी फीता कृमि की हम बात कर रहे हैं। चलिए फीता कृमि की बात करते हैं भाई, तो फीता कृमि की बात करें तो ये जो फीता कृमि होते हैं एक्सटर्नली डिवाइडेड यानी विभाजित होती है, इनका शरीर बाहर से होगा कि नहीं होगा, प्लेटी एलमिन्थिस के सदस्य है भाई, तो सूडो सेगमेंट आभासी होते, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं हम लोगों के। एब्सेंस ऑफ डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, पाचन तंत्र का अभाव होगा क्या होगा, क्योंकि परजीवी है, है ना, किसके ऊपर रहेंगे, खुद का खाना नहीं बनाते। Presence of hook for adhesion, यानी चिपकने के लिए इनके पास हुक होते हैं जिसकी सहायता से किसी परपोषी से चिपकेंगे, बिल्कुल सही है। और यानी इसका मतलब सारे जो स्टेटमेंट है वो टीनिया सोलियम से संबंधित है, इसी के लिए टीनिया सोलियम को हम कहते हैं पॉर्क वर्म। क्या बोलते हैं? पॉर्क वर्म बोला जाता है। बड़ा महत्वपूर्ण सवाल यह भी है जो पूछा जा सकता है कि पॉर्क वर्म किसे कहते हैं? टीनिया सोलियम को। और अगर मैं कहता हूं टीनिया सेजिनेटा, सवाल आ जाए टीनिया सेजिनेटा, तो इसको कहते हैं बीफ वर्म। क्या बोलते हैं भाई? बीफ वर्म बोला जाता है, है ना। गो मांस के अंदर ये रहता, सुअर के अंदर ये चीज रहता है, ठीक, टीनिया सोलियम। फिर एक प्रश्न की बात करते हैं, female Ascaris is identified on the basis of. अच्छा सवाल है, मादा एस्केरिस की बात कर रहा हूं मैं, मादा एस्केरिस की बात कर रहा हूं, कैसे अलग होगी? अच्छा सवाल है, डिफरेंस के बेस पर सवाल है।
पहला जो पिक्चर दिख रहा है आपको नर का है, दूसरा मादा का है। अंतर समझ में आ गया आप लोगों को? चलिए आंसर देना शुरू कीजिए आप लोग। अ कॉमन क्लोकल अपर्चर, क्लोकल का मतलब होता है दोस्तों अवस्कर छिद्र। क्या होता है? अवस्कर छिद्र। जैसे गुदा वाला भाग होता है पर इनके अंदर अवस्कर छिद्र पाया जाता है। दूसरा जो हम बात करते हैं, female is identified on the basis of, किसके आधार पर अलग होगी? Straight posterior end, presence of pre anal and postal papillae, presence of two spicules at posterior end, two spicules at the posterior end. ये केवल किसमें पाए जाएंगे भाई? नर के अंदर। कहां मिलते हैं ये वाले? ये चीज कहां मिलेगी? नर के अंदर मिलेगी। तो फीमेल कैसे आइडेंटिफाई होगी? Presence of two spicules at the posterior end, ये नर में मिलेंगे। अ कॉमन क्लोकल अपर्चर ये दोनों के अंदर, स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड ये मादा के लिए, presence of pre anal and postal anal papillae ये भी नर के अंदर देखने को मिलेंगे। ये नर के अंदर, ये नर के अंदर, ये कॉमन क्लोकल अपर्चर कॉमन होगा। आप लोगों आंसर क्या दे रहे हो? Presence of two spicules posterior end दे रहे हो, जबकि ये फीमेल की बात कर रहा, फीमेल कैसे अलग होगी? ये नर के अंदर है, अवस्कर छिद्र कॉमन होते हैं दोनों के अंदर। यहां आंसर जो होता है स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड जाएगा आंसर। बड़ा अजीब सा है, स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड जाएगा। जनरली हम इसको ऐसा मानते हैं पर जनरली सीधा होता है। नर जो होता है वो थोड़ा सा कर्व माना जाता है। फीमेल कैसे हटकर अलग होगी? बाकी सारे जो है ना वो कॉमन चीजें आएगी इसके अंदर। आंसर जो जाएगा इसके तो स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड होगा, सीधी इसमें चित्र में आपको ऐसा दिख रहा है पर जनरली स्ट्रेट पोस्टीरियर एंड माना जाता है मादा के अंदर, इसलिए बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, थोड़ा उलझाता है सवाल, ठीक है भाई। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मैच द कॉलम की। In which one of the following the genus name, यानी वंश का नाम पूछा है, its two character and phylum are not correctly match, not correctly match पूछा है, सही नहीं है, सही नहीं है। तो यहां हम बात करते हैं इसके अंदर जो सवाल है सही नहीं है। पाइला मोलस्का के अंदर बॉडी सेगमेंटेड यानी शरीर खंडित होता है। फिर भाई दूसरा इसके अंदर हम बात कर रहे हैं फाइलम मोलस्का। अब यहां देखिए बॉडी सेगमेंटेड और माउथ विद रेडुला लिखा हुआ है, ये क्या है? रेडुला की बात कर रहे हैं हम। पाइला मोलस्का के सदस्य होते हैं और इनके अंदर जो मुखांग होते हैं उसके लिए एक शब्द आता है रेडुला, बिल्कुल सही है, पर बॉडी सेगमेंटेड नहीं होती, ये गलत शब्द है, खंडित नहीं होती, ठीक है भाई।
दूसरा यानी तो पहला ही हमें क्या मिल गया है, नॉन करेक्ट पूछा, नॉट करेक्ट पूछा, पहला ही करेक्ट नहीं है। फिर भी आप देख सकते हैं स्टेरियास तारा मछली, स्पाइनी स्किन होते हैं, इस पे कांटे होते हैं, वाटर वैस्कुलर संवहन तंत्र होता है, इकाइनोडर्मेटा बिल्कुल सही लाइन है ये। साइकॉन पॉरीफेरा के सदस्य होते हैं, छिद्रित होते हैं, कैनल सिस्टम होता है, पॉरीफेरा बिल्कुल सही है। पेरीप्लेटा कॉकरोच की बात कर रहे हैं, जॉइंट जुड़े हुए उपांग होते हैं बच्चों, काइटिन की बात कर रहे हैं, बाह्य कंकाल तंत्र आर्थ्रोपोडा के सदस्य बिल्कुल सही है। तो दोस्तों यहां जो गलत पूछा है वो पहला ही आंसर बिल्कुल सही दे रहे हो आप लोग, पहला ही उत्तर जो है वो बिल्कुल क्या है, गलत है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन में, name the vector of leishmaniasis. बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लेशमानिया पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। लेशमानियासिस रोग होता है जिसके अंदर मैंने पहले ही बताया था, सी सी फ्लाई अफ्रीकन निंद्रा रोग के लिए है। अफ्रीकन, बड़े महत्वपूर्ण सवाल है सारे, इसलिए जितने ज्यादा क्वेश्चन करेंगे तो बेनिफिट आप लोगों के लिए होगा। बग से नहीं होता, लेशमानिया रोग कारक है। यहां उलझते हैं हम, गलत करते हैं इस क्वेश्चन को। वेक्टर का मतलब वाहक पूछा है, क्या पूछा है आप लोगों से, वाहक पूछा है, तो वाहक कौन सा होगा? बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं स्क्रीन पर मेरे सामने, यानी सैंड फ्लाई जो होता है वो बिल्कुल लेशमानिया का वाहक है। बड़ा अच्छा सवाल है। सीसी फ्लाई अफ्रीकन निंद्रा रोग के लिए होता है, लेशमानिया रोग कारक है, वाहक नहीं है। बड़ा सही जवाब दिया। चलिए इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट, आर्थिक रूप से सबसे, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है क्योंकि एनसीईआरटी में पीछे गिवन है। कौन जवाब देता है भाई? एपिस हनीबी, मधुमक्खी की बात कर रहे हैं, एपिस इंडिका की बात कर रहे हैं। इनका जो क्या कहलाता है भाई, एपीकल्चर, संवर्धन करते हैं हम, मधुमक्खी पालन करते हैं, एपीकल्चर बोलते हैं। सिल्क वर्म बॉम्बेक्स को हम सेरीकल्चर के नाम से जानते हैं। शब्द भी बड़े महत्वपूर्ण, एक इकाई दे रखी है ACF के अंदर। लसीफर लैक इंसेक्ट लैक कल्चर के लिए जाने जाते हैं, लाख के लिए, यानी सारे के सारे बिल्कुल सही जवाब दिया, सारे के सारे महत्वपूर्ण है। और एक चीज बता रहा हूं, इस पे सवाल आ चुका है पिछली बार ACF में, पेब्रिन रोग, सिल्क वर्क के अंदर जो रोग होता है पेब्रिन रोग होता है, यह सवाल आ चुका है पिछले ACF के पेपर के अंदर। बॉम्बेक्स या सिल्क वर्म की बात कर रहा हूं, मोराई की बात कर रहा हूं ये। और एक दूसरा आपको याद रखना इससे संबंधित भाई कि बॉम्बेक्स जो होते हैं सिल्क वर्म मलबेरी पादप पर रहते हैं, मलबेरी यानी सहतूत, बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है ये ACF के लिए, सहतूत पर ये रहते हैं। चलिए बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप लोग।
The phenomenon metagenesis occur. Metagenesis की बात कर रहे हैं, कौन जवाब देगा भाई? मेटाजेनेसिस की बात कर रहे हैं। मेटाजेनेसिस का मतलब क्या होता है? दो अवस्थाओं की बात कर रहा हूं, एक होती है पॉलिप, एक होती है मेडुसा। एक पॉलिप और एक मेडुसा। तो याद रखने का तरीका, पास में ओबेलिया, पास में ओबेलिया, याद रखना है इसको, पास में ओबेलिया। क्या है इसका मतलब? P polyp, A S asexual, अलैंगिक जनन, एएस का मतलब एसेक्सुअल। और वापस यहां बात करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा भाई, मेडुसा वापस पॉलिप में बदले, एक पीढ़ी में पॉलिप, दूसरी पीढ़ी में मेडुसा, तो पीढ़ी का जो एकांतरण होता है उसी को हम कहते हैं मेटाजेनेसिस। बिल्कुल सही है, पीढ़ी एकांतरण, बड़ा अच्छा सवाल है ये। पीढ़ी एकांतरण किसमें मिलेगा भाई? ये आपके मिलेगा ओबेलिया, आंसर होगा। क्या होगा? ओबेलिया, बिल्कुल ही, बिल्कुल सही है भाई। नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं अपन, which statement regarding Nereis is. Nereis का प्रश्न है, पिछली बार ACF में बहुत सारे नेरिज पर सवाल आ चुके हैं। एनेलिडा का सदस्य है, किसका सदस्य है? एनेलिडा का। सैंड वर्म के नाम से जाना जाता है, पैरापोडिया के ऊपर होते हैं, जो गमनांग होते हैं, शोषण अंग भी होते हैं। अब देखो ऑप्शन देखो इसके, it has nephridium for excretion, उत्सर्जन के लिए नेफ्रिडिया होते हैं। एनेलिडा, देखो नाम से एनेलिडा, एन एनेलिडा नेफ्रेडिया है ना, एनेलिडा एंड नेफ्रिडिया, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है रॉन्ग पूछा है। मेटामेरिकली सेगमेंटेड, इन सदस्यों की बात करते हैं, इस तरह का जो सिस्टम उसको मेटामेरिक सेगमेंटेशन बोला जाता है। खंड होते हैं ना इस तरह से, बिल्कुल सही है, एनेलिडा में खंडित शरीर होता है। मोनोइसियस, बिल्कुल सही जवाब आ रहे हैं आपके। मोनोइसियस का मतलब क्या होता है, डायोसियस का मतलब क्या होता है? डायोसियस का मतलब अलग अलग, नर और मादा अलग अलग, और मोनोइसियस का मतलब एक ही, यानी उभयलिंगी। क्या मतलब होता है इसका? उभयलिंगी। जबकि ये क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। ये गलत है, ये डायोसियस होता है, एक लिंगी होता है, उभयलिंगी नहीं। बिल्कुल सही जवाब दिया है, सी इसका सही आंसर है, बिल्कुल सही है। ये हम कर चुके हैं भाई, इसमें इंसेक्ट के लिए सारा आएगा।
और यहां भी हम इसके अंदर ये क्वेश्चन कर चुके हैं, नेरिस का मोनोसियस के अंदर आएगा, ठीक है। तो यहां अगर हम बात करते हैं आज के इसके अंदर, तो जो सबसे महत्वपूर्ण चीज मैं आप कहना चाहूंगा लास्ट के अंदर नॉन कॉर्डेटा की अगर मैं बात करता हूं, बड़ा महत्वपूर्ण है ये सेगमेंट। नॉन कॉर्डेटा के अंदर आपको पहले तो जो वर्गीकरण जितने भी आधार है समिति के बारे में, खंडन के बारे में, है ना, वो सारे अच्छी तरह से आने चाहिए, गुहा के बारे में। और जो एनसीईआर जो आपके सिलेबस के अंदर जितने भी जीवों के नाम दे रखे हैं, जो हमने आज क्वेश्चन के रूप में लिए, उनकी सारे आपको विशेषताएं याद रखनी है और वो किस संघ में आते हैं वो नाम याद रखने हैं, कुछ लार्वा के नाम याद रखने हैं, और इसके अलावा इसमें क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। उम्मीद है कि आज के सेक्शन में नॉन कॉर्डेटा में बहुत अच्छे आपने जवाब दिए हैं, ठीक है ना, और इसमें से बहुत मुझे उम्मीद है क्वेश्चंस निकलने वाले हैं। तो इसी के साथ हम बात करते हैं, आपका पेपर बहुत बढ़िया हो, गुड लक, ठीक है। और नेक्स्ट हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में साढ़े तीन बजे कॉर्डेटा की क्लास के अंदर। तब तक के लिए कीप वॉचिंग Utkarsh.